अस्सलाम वालेकुम, welcome to yaskitchen. आज हम बनाएंगे veg spring roll pockets, जो बहुत ही टेस्टी स्नैक्स हैं। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। पहले हम इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। पैन में टू टीस्पून ऑयल ऐड कर लेंगे। ऑयल को मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेंगे। ये देखें, गार्लिक ऐड कर रही हूँ मैं चॉप कर कर वन टीस्पून के करीब। इसे थोड़ा सा हम सॉटे कर लेंगे। ऑनियन ऐड कर लेंगे स्लाइस की हुई टू टेबल स्पून के करीब। इसे भी थोड़ा सा सॉटे करेंगे ट्रांसपेरेंट होने तक। ये देखें, ये है कैबेज, हाफ बोल लिया है मैंने। इसमें हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे ताकि इसका जो पानी है वो रिलीज़ हो जाए। इसी तरह से रखेंगे इसे। ये देखें, ये ट्रांसपेरेंट हो गई है ऑनियंस। अब हम यहाँ पर कैरेट ऐड कर लेंगे हाफ बोल, इसे भी मैंने ग्रेट कर लिया है। और कैप्सिकम ऐड करेंगे हाफ, ठीक है, इसे भी मैंने कट कर लिया है। ये देखिए, टू मिनट्स तक मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसे सॉटे करेंगे। ये देखें, जो कैबेज का पानी है वो रिलीज़ हो रहा है। इस तरह से आप स्क्वीज़ कर कर इसमें ऐड करें, ठीक है। और इसे भी हमें अच्छी तरह से सॉटे करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर फ्रेंच बीन्स लिया है क्वार्टर कप के करीब। काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। अच्छे से मिक्स कर लें इसे। नमक ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हमें पकाना है, ठीक है। रेड चिली सॉस ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून और soya sauce half tablespoon, tomato sauce one tablespoon. इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और फ्लेम को ऑफ कर दें। अभी ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करना है। रूम टेम्परेचर पर इसे ठंडा कर लेंगे। ये देखें, स्प्रिंग रोल के जो शीट्स आते हैं, रेडीमेड यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं यहाँ पर, इसके हम बना लेंगे घर पर ही, ठीक है। वन कप मैदा में हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे वन टेबल स्पून। अच्छे से मिक्स कर लें इसे और वन कप के करीब इसमें पानी ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखें, ये कितना थिक है। अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। रनिंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए बैटर, ठीक है। अच्छे से मिक्स करते जाएं और पानी ऐड करते जाएं। तकरीबन मैंने यहाँ पर two and half cup water use किया है। ये देखें, इस तरह का होना चाहिए। यहाँ पर मैंने पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। लो फ्लेम पर ही गर्म करना है हमें, हल्का सा ही। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे हमारा बैटर, ठीक है। इस तरह से आप क्या करें, इसे टर्न करते हुए ही इसे हमें फैलाना है और लो फ्लेम पर ही हमें इसे पकाना है, ठीक है। ये देखें, इस तरह से जो है ये पैन को छोड़ देगा और बहुत ही केयरफुली आप इसे टर्न कर लें।
बहुत ही हॉट होता है। ठीक है, ये देखें, इस साइड भी हम कुछ सेकंड्स तक पका लेंगे। बस अब इसे हमें निकाल लेना है। इस तरह से मैंने यहाँ पर सारे शीट्स को रेडी कर लिया है। अगर आप चाहें तो आप इसे स्टोर कर कर भी रख सकते हैं वन टू वीक्स के लिए भी। ठीक है, चलिए अब हम बनाते हैं हमारे Veg spring rolls. एक ले लेंगे हम यहाँ पर शीट हमारी। ठीक है, ये देखिए, अब यहाँ पर हम तकरीबन वन टेबलस्पून के करीब स्टफिंग ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो इस तरह से आप चिकन या मटन के भी बना सकते हैं स्प्रिंग रोल्स। इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया है मैदा टू टेबलस्पून और वाटर ऐड कर लिया है वन टेबलस्पून। इस तरह से पेस्ट बना लिया है। इसे हम स्टिक कर देंगे इससे ताकि ये खुले ना, जब हम फ्राई करेंगे तो ये नहीं खुलेंगे। ठीक है, टाइटली इसे रोल कर लें इस तरह से। ये बहुत ही इजी होता है शीट्स बनाना। आप ये बनाकर भी स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। Ready to fry spring rolls हमारे बनकर रेडी है। इस तरह से आप स्टोर कर कर भी रख सकते हैं, जब भी आपका दिल करे आप फ्राई कर कर सर्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब इसी तरह से हम सारे बनाकर रेडी कर लेंगे झटपट से। ये देखिए बहुत ही इजी होता है। रेडीमेड शीट्स भी मिलते हैं तो आप उसी तरह उससे भी लाकर झटपट से बनाकर रेडी कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत ही इजी होता है तो घर पर ही आप बनाकर रख लें। ठीक है, ये देखिए मैंने यहाँ पर बनाकर रख लिया है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। ये देखें कितने अच्छे से ये बनकर रेडी हो गए हैं। ये देखें, अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। ठीक है, इसमें ऐड कर लें, जितने स्प्रिंग रोल्स आ रहे हैं उसमें इतने ही ऐड करें। ठीक है, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करना है। क्रिस्पी होने तक, लाइट ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। ठीक है, इसके साइड्स को चेंज करते हुए आप इसे फ्राई कर लें। ये देखिए इसमें कलर आ चुका है। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं करना है हमें फ्राई। ठीक है, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये देखिए कलर आ चुका है इस पर लाइट ब्राउन कलर। अब इससे हम निकाल लेंगे। ये देखिए कितना yummy लग रहा है। इस तरह से आप बच्चों को बनाकर दे सकते हैं स्नैक्स में। ये देखिए इसी तरह से हम सारे यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। बहुत ही केयरफुली ऐड करें। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी है ये। आप कुछ देर के बाद इसे सर्व करें, ये बहुत ही हॉट होते हैं। ठीक है, एक फाइव मिनट्स के बाद इसे सर्व कर लें। अच्छी तरह से ये फ्राई हो गए हैं।
ये देखिए, बहुत ही टेस्टी से हमारे यहाँ पर Veg spring roll pockets बनकर रेडी हो गए हैं। आप इसे मायोनीज़ के साथ या फिर केचप के साथ सर्व करें। आप सबको ये ज़रूर पसंद आएंगे, छोटे हो या बड़े, इस तरह से बनाकर आप उन्हें दे सकते हैं। लाइक करें मेरे वीडियो को अगर पसंद आया है तो सब्सक्राइब कर ले अगर नहीं किया है, और ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। instagram पर भी मुझे फॉलो कर लें। Thanks for watching.